गुड मॉनिंग, माई दिये स्टुडेल्स, आजे आपड़े 12 फिजिक्स, चेप्टन नंबर 6, लेक्चर नंबर 2 उपर आविये छे, अने लेक्चर नंबर 2 माँ, आजे आपड़े आपड़े Magnetic Flux टॉपिक पर आविये, Explain the Concept of Magnetic Flux, तो जे रीते आपड़ने Electric Flux कबर छे, एज रीते सेम, तमने Magnetic Flux माण, तमने मर से, अबे, Electric Flux माँ आपड़े हो किदेलू के जहरे भी कोईक सर्फेस हसे, अने सर्फेस माँटी केटली फिल लाइन्स पासाउट थसे, करी सक्ये जह, एज रीते, सपोज एम समझी लेव के, आपड़ा पासे कोई सर्फेस एरिया छे, अने सर्फेस एरिया माँटी, Magnetic Fill Lens से, पासाउट थसे होई, अगे, एज ए Magnetic Fill Lens पासाउट थसे, तो एनी Number of Magnetic Fill Lens जे छे, आपड़े Magnetic Flux ठुए, आपड़े हो करी सक्ये छे, फाइंड आओट करी सक्ये छे, तमने खबर छे, यह, इलेक्ट्रिक Flux मां आपड़े Equations सो लगता ह टो इलेक्ट्रिक फ्लक्स माँ आपड़े और एक्वेश्य लगता हाता व्यक्टक फ्लक्स सब्सक्राइग्ट्ट Sm Twitter Lगता रहता था तो आपड़े जोई है, magnetic flux, magnetic flux through a plane of area placed in a uniform magnetic field B as shown in a figure and it can be write as flux y equal to vector B dot vector A. सपोज हैं समझे लेओ के आपड़ा पास है, uniform magnetic field B छें, अने ए uniform magnetic field B जे छे, ए तमारो plane area of A माँटी सो धाय छे, पासा उटाय छे. अबे, ए एरिया माँटी सपोज B magnetic field जो तमारो पासा उठाय तो flux phi equal to आपड़े सो राइट डाउन करी सक्ये, vector B dot vector A, अने vector B dot vector A होई तो एने आपड़े सों कही सक्ये, B A cos theta लखी सक्ये, सों लखी सक्ये, B A cos theta लखी सक्ये, तो flux phi equal to vector B dot vector A equal to operation लखी सक्ये, B A cos theta लखी सक्ये, वे theta is the angle between vector B and vector A, and equation 1 can be extended to curve surface and a non-uniform field as shown in a below figure, तो अहियां जे छे, तमें आज एक्वेशन जे छे, आएक्वेशन तमें बराबर तमें जे plane surface छे, एनी जेके तमें कव surface माटें, और यूनिफॉर्म magnetic field छे, एनी जेके नन यूनिफॉर्म magnetic field माटें भी find out करी सक्यों छों, पर एन हा उना माटें तमारे सों करा आ पड़ से, तो एना माटें तमारे एक small segment लेओ पड़ से, इस small segment माटें तमारे सों करोन होए से, magnetic flux find out करोन हो रह से, इस small segment नूhm magnetic flux माट small हो, एकल आपने delta 5 केह सखिये, delta 5 ॥ा उपने सो उन करिच सखिये, तो वेक्टर B नी चेके आपड़े केसों B I कैमके B I जे छे ए तमारो I component चे एनी magnetic field चे ओके dot source है तो dot तमारो source है DAI आउस है जह बराबर आज जे तमारो DAI जे छे तमारो सों चे small segment चे तो तमें ज़रा ज़्यान रख जो के D5 आपड़े सों राइट डाउन करी सक्के vector B I dot आपड़े सों लखी सक्के D A I लखी सक्के छे अने आजे तमारो small segment आजे तमारो बराबर small segment माटे नूझे flux जे जो तमारे total flux जो find out करवानू होई तो तमारे सों करवा पर से integration करवा पर से जो तमें integration कर सों तो integration करदा तमें काव surface अने non-uniform magnetic field माटे तमें flux find out करी सको तो आपड़े हो के ही सक्के कि if the magnetic field has a different magnitudes and a direction at a various part of the surface as shown in a figure then magnetic flux to the surface is given by आपड़े small segment ले इने ये बद्धा small segment आपड़े सों करवा जो है total sum करवा जो है ये लाइक vector b1 dot d a1 plus vector b2 dot d a2 ये भी रीते जिटला भी आसे बज़ दन तमारे सों करवा पड़ से summation करवा पड़ से अने आनुजे तमें summation कर सो बराबर ए summation ये छे के मा convert असे integration मा convert असे ये इन्टीग्रेशन मा convert असे ये बराबर आ तमें नीव राइट डाउन कर सो तो भी चाल से डाइरेक्ली तमें कहीं सको के this summation can be written in the form of integration flux y equal to integration of surface vector b dot vector d a vector b dot आपड़ सों कहीं सके वेक्टर d a तो आद हमारू magnetic flux चे बिजी बस्तू magnetic flux जे छे it's a scalar quantity कैम के अहीं तमने जे dot product मले छे यहने आपड़े scalar product के ही सके कैम के scalar product इतले के तमें जारे टू वेक्टर नू बराबर multiplication कर सो त्यारे तमने resultant resultant quantity जो scalar मलती होई तो यहने आपड़े scalar product के ही सके छे तो वेक्टर b dot d a जे छे तमारो scalar product चे इतले magnetic flux इसे सकेलर quantity आव से इत्स यूनिट इस हो आव से वेबर बराबर अने आपने खबर छे कि flux नू यूनिट चे वेबर छे नी तो magnetic field नू यूनिट चे टेसला अने एरिया नू यूनिट चे मीटर स्क्वेर तो एना पड़ती टेसला मीटर स्क्वेर भी पड़े अठवा बीजू तमारा पासे वाल्ट इन्टूस नू चे सेकंड चे जेना आपने फर्दर आपने होई तो तुमारे रिमेंबर राखा पर से 1221 याड राखा पर से 1221 यह लेके M1 L2 T-2 A-1 बराबर पिल्ला बेज़े छे प्लस आप से ने पच्छी ना बेस आप से माइनस आप से एले M1 L2 T-2 A-1 आप से अब है डेफिनेशन पर आविए डेफिनेशन ओफ वन वेबर अब ह ओफ है वन बर नी डेफिनेशन कियारे बनी सके है तो Magnet Science ने वैलीविं भी वजा और सॉरी Magnet Chaos hakkी में वेलुदिवी वन्रम में टेसला हुई जो और एरियाह 20 माम होई perpendicular to the 1 meter square surface then the magnetic flux link with the surface is called 1 Weber magnetic flux जे छे है that is link with the surface ए तमारो केटलो थास है 1 Weber थास है पर ए क्या रहे जारे magnetic field केटली आस है 1 tesla अने area केटलो आस है 1 meter square आस है CGS नी वाट करिये the CGS unit of magnetic flux is Maxwell Maxwell जे छे है that is the CGS unit of us हो छे तो magnetic flux छे अने MKS अठवा तो SI unit नी वाट करिये तो SI unit नी थामारो वे बर छे अबे जो Maxwell नी आपड़े वाट करिये तो 1 Maxwell equal to केटलो 1 Maxwell equal to 1 Gauss into 1 centimeter square तमने भी खबर छे के tesla जे छे ए SI unit छे अठवा ता MKS unit छे जरे Gauss जे छे ए तमारो CGS unit छे अने area meter square नी जग्या है सो अठी जसे centimeter square तो जरा जियन रख जो tesla नी जग्या है बनी जसे Gauss अने meter square नी जग्या है सो बनी जसे centimeter square so 1 Maxwell equal to 1 gram centimeter square 1 gram centimeter square अने tesla ने जो तमारे gram centimeter एडले 1 tesla meter square ने जो तमारे gram centimeter square मा convert कर हो है तो 1 tesla equal to 10 to 4 gauss बराबर 1 tesla equal to 10 to 4 gauss ने 1 meter square equal to 10 to 4 centimeter square तो 10 to 4 into 10 to 4 इटले total किटला थी जैसे 10 to 8 इटले relation बन से 1 Weber equal to 10 to 8 Maxwell बराबर तो जरा ज्यान रख जो there is a relations between Maxwell and Weber 1 Weber equal to 10 raise to 8 Maxwell आउसे जा वेबर जे छे ऐसा यूनिट और MKS यूनिट छे जारे Maxwell जे छे आपड़ो CGS यूनिट छे नाव नेक्स आपड़े जो ये तो cos 0 नी value 1 छे है तो flux इस स्वा हम से positive when they are in opposite direction चलो opposite direction होई तो theta नी value किटली आप से 180 अने cos 180 नी value किटली तो cos 180 नी value minus 1 छे है so the flux direction will be स्वा हम से negative and if A and B are perpendicular परपेंडिकिलर होई तो theta किटलो थे याई 90 अने 90 था से तो cos 90 नी value स्वा हम से 0 ये फ्लक्स मस्वा हम से 0 हम से है तो ध्यान रख जो बनने parallel हम से theta में जे छे flux positive हम से किमके तमारो theta जे छे 0 हम से जहरे anti-parallel हम से अठवाटो opposite हम से जहरे theta 180 था हम ये फ्लक्स तमारो negative बन से और जहरे theta perpendicular जहरे magnetic field ने aerial vector perpendicular हम से जहरे theta 90 था से cost 90 नी value 0 एटले आपड़ो flux 20 था से जीरो था से तो ध्यान रख जो जो तमारे अहिया सुन्दी जो तम्हें write down करो तो एक्जाम माटो 3 और 4 marks माटे होई पर जो 2 marks माटे हासे तो तमारे only बराबर एनो unit भी जो एनो उपर नो explanation सुन्दी तमारे करवानूरे से तमारे definition of Weber बराबर पची तमारे cgs unit of magnetic flux आ बदो तमारे 2 marks माँ लखवानू होतु नथी तो आटलू बस्तो तमारे ध्यान राखवानू छे तो magnetic flux जो एक्जाम माँ पूछा से तो आपड़े हो कही सक्ये के if magnetic field B passing through the unit passing through the area A then the magnetic flux 5 equal to आपड़े write down करी सक्ये vector B dot vector A equal to BA cost rate बट अहीं तमारे magnetic field uniform छे अने plane जे छे एडले तमारे एरिया जे छे एसमों छे plane छे बट एम समझे लगो के irregular safe होई और यूनिफॉर्म नी जेगा नन यूनिफॉर्म होई तो तमारे small segment लेने बद्धानुसों कराओ पर से टोटल सम कराओ पर से और टोटल समझे छे यह लास्के मां converter से इंडिक्रेशन मां converter से त्यार पशी तम्हें काइक वज़ारे कही सको ए माइनस वन ओके तो आर इड़े आपड़ों मेगनेटिक फ्लक्स जे जो आमा कसे पन तुमने डाउट अराई साई तो तुम्हें मने फॉन करी ने पूछी सको छो आई विल डेफिनेटली एक्स्प्लेन यू थैंक्यू वेरी मच बाई